जिस तरीके से टीवी में होता है ना कि आप एंकर को ही देखा देखते हैं, पर वो केवल पांच प्रतिशत होता है जो जर्नलिज्म टेलीविजन में होता है। उसी तरीके से जब राजनीतिक पार्टियां होती हैं तो जो मंत्री या मुख्यमंत्री का चेहरा आपको दिख रहा होता है, उसके पीछे की जो पूरी टीम, जो संगठन होता है, वो निर्धारित करता है कि जीत कैसे होगी, क्या होगी। और मुझे लगता है सुरेश पचौरी जी जिस तरीके से अथक लगे रहे हैं, बहुत सारे राज्यों में जहां पर सरकारें अगर कुछ साल नहीं रहती हैं तो पार्टी लड़खड़ाने लगती है, लेकिन यहां पर कांग्रेस पार्टी इस रूप में रही कि पिछली बार पंद्रह महीने के लिए ही सही सरकार बना ली आप लोगों ने। इस बार आपको लगता है पिछले बार का भरोसा लोग दिखाएंगे या शिवराज जी अपनी त्रुटियां सुधार चुके हैं और शायद आप लोगों को दोबारा मौका न मिल पाए?
देखिए, पहले तो मैं आज तक की टीम को और आपको विशेष रूप से बधाई देना चाहूँगा कि आपने चुनाव के अवसर पर एक महत्वपूर्ण आयोजन यहाँ किया है और हम सबको अपनी अपनी बात रखने का मौका दिया है। रही बात 2018 के चुनाव की और आने वाले 2023 के चुनाव की, 2018 में भी हमारे प्रदेश की जागरूक जनता ने कांग्रेस के पक्ष में जनादेश दिया था और हमें पूरा विश्वास है कि 2023 में भी हमारे प्रदेश की महान जनता का साथ हाथ के साथ होगा।
इस विश्वास का कारण क्या है?
देखिए, चुनाव के अवसर पर कई महत्वपूर्ण बात होती है। पहली बात ये कि जो राजनीतिक पार्टियां चुनाव के मैदान में हैं, उन्होंने समय-समय पर जनता से जो वादे किए, उन वादों की पूर्ति की दिशा में क्या कदम उठाए गए। फिर उम्मीदवार एक फैक्टर होता है। फिर जो सरकार सत्ता में रहती है उसके कामकाज का ब्यौरा मतदाता के सामने रहता है। आपने बहुत सही बात की श्वेता जी कि आपको भरोसा किस कारण से। डबल इंजन की सरकार है, दोनों इंजन फेल हो चुके हैं। मैं इशारा कर रहा हूं भाजपा की केंद्र सरकार की तरफ, मैं इशारा कर रहा हूं मध्य प्रदेश में भाजपा की राज्य सरकार की ओर। आप कहेंगे कि बहुत संक्षिप्त में केंद्र सरकार के बारे में बताइए।
तो मोदी जी ने देश की जनता के सामने ये वादा किया था कि प्रतिवर्ष दो करोड़ लोगों को रोजगार दिया जाएगा, हर एक के खाते में पंद्रह लाख रुपए आएंगे, नोटबंदी के बाद काला धन वापस आएगा, 2022 तक किसानों की आय दुगनी होगी और सबको आवास दिया जाएगा। ये 2023 है। इसका जवाब जनता के सामने है, आपके सामने है। समय कम है इसलिए मैं आंकड़ों में नहीं जाऊंगा। अब आइए मध्य प्रदेश के बारे में। मध्य प्रदेश में बाईस हजार घोषणाएं मुख्यमंत्री जी ने कर दी हैं और मैंने भाजपा के ही वरिष्ठ नेता रघुनंदन शर्मा मुख्यमंत्री जी को घोषणावीर कहते हैं, लेकिन उन घोषणाओं पर क्या अमल हुआ? शिवराज जी ने ये कहा था कि हम हर घर से एक व्यक्ति को रोजगार देंगे, नहीं हो पाया। शिवराज जी ने ये कहा था कि किसानों की आय हम दुगनी कर देंगे, नहीं हो पाया। शिवराज जी ने समय समय पर जो बातें की वो नहीं हुआ। तो बात ये आती है कि प्रदेश और देश की राजनीतिक स्थिति क्या है, सामाजिक स्थिति क्या है, आर्थिक स्थिति क्या है। प्रदेश की आर्थिक स्थिति ये है कि यहाँ पर मध्य प्रदेश पर कर्जा प्रतिवर्ष बढ़ रहा है। पहले अभी चार महीने पहले बात आई थी कि 3.69 लाख करोड़ मध्य प्रदेश पर कर्जा हो गया, जो अब फिर बढ़ गया, तो मध्य प्रदेश कर्जदार हो गया। मध्य प्रदेश में इन्वेस्टर मीट हुई, 33 लाख करोड़ रुपए के एमओयू साइन हुए, परिणाम क्या निकला? मध्य प्रदेश के मामले में मैं राजनीतिक बात श्वेता जी कभी नहीं करता हूं। जब मैं 24 साल मेंबर पार्लियामेंट भी रहा, मैं हमेशा आंकड़ों पे बात करता हूं। मैं शुरुआत करता हूं एनसीआरबी की रिपोर्ट। एनसीआरबी की रिपोर्ट ये कहती है कि मध्य प्रदेश जिस पर हमें गर्व है, वहां अनुसूचित जाति जनजाति पर अत्याचार के मामले में नंबर वन है। एनसीआरबी की रिपोर्ट कहती है कि गैंग रेप के मामले में, बलात्कार के मामले में, शिशु मृत्यु दर के मामले में, मातृत्व मृत्यु दर के मामले में नंबर वन है, दहेज प्रथा के उत्पीड़न के मामले में नंबर तीन है। ये एनसीआरबी रिपोर्ट कर रही है, ये सुरेश पचौरी या कांग्रेस नहीं बोल रही। अब नीति आयोग क्या बोल रहा है? नीति आयोग भी केंद्र सरकार के द्वारा बनाया गया है। नीति आयोग ये कह रहा है शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, रोजगार के क्षेत्र में मध्य प्रदेश फिसड्डी स्थान पर है और देश में चौथा राज्य गरीब राज्य हो गया। तो ये सरकारी आंकड़े बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूं।
सर, मैं इसमें एक चीज ना,
ये एक आधार बनेगा चुनाव में।
ये एक कंफ्यूजन जो वोटर है उसके दिमाग में ये हो जाता है कि ये मुद्दे हैं, सही है, वाजिब मुद्दे हैं, चुनाव इन्हीं मुद्दों पर लड़ा जाना चाहिए।
ठीक,
पर कांग्रेस पार्टी ने जो दो तीन चीजें की, आप लोगों ने पाठ करवाया वहां पर, पहले तो पहले हनुमान चालीसा का पाठ भी हुआ था कांग्रेस दफ्तर पर, अगर मैं गलत हूं तो मुझे क्लियर कर दीजिएगा।
बताइए।
सुंदरकांड का पाठ भी हुआ था, सुंदरकांड का पाठ भी हुआ था।
हैं, ठीक है,
और एक कांग्रेस के अंदर धर्म एवं उत्सव प्रकोष्ठ है, इसका गठन आप लोगों ने किया।
हम्म,
जब भगवा झंडे भी सुंदरकांड के पाठ के समय लगाए गए, ये ये चीजें क्या हैं फिर? अगर डेवलपमेंट पर, अगर क्राइम पर, अगर एक सरकार के फेलियर के खिलाफ चुनाव लड़ा जाना है, तो क्या कांग्रेस बीजेपी की पिच पर आकर कुछ गेंदें भी खेल रही है?
ठीक बात। देखिए, पहली बात तो ये मैं स्पष्ट करूं कि हम सब धर्मावलंबी हैं, अपने अपने धर्म के प्रति सजग हैं। अगर कोई सुंदरकांड करता है निजी आधार पर तो उसमें कोई आपत्तिजनक बात नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, अगर कोई हनुमान चालीसा का पाठ करता है तो वो कोई आपत्तिजनक नहीं है। लेकिन चुनाव के समय हमारा विचार ये है कि मुद्दे होना चाहिए जिससे आम जनता उद्वेलित है। आम जनता काहे से उद्वेलित है? महंगाई से, आम जनता भ्रष्टाचार से, आम जनता बढ़े हुए बेरोजगारी से, आम जनता जो असुरक्षित भावना हो रही है, खासतौर से अनुसूचित जाति, जनजाति, अल्पसंख्यक वर्ग, इनमें। और ये जो आंकड़े मैंने बताए हैं, प्रतिवर्ष जो है अनुसूचित जाति जनजाति पर जो उत्पीड़न हो रहा है, अत्याचार हो रहा है, संसदीय समिति की रिपोर्ट है कि मध्य प्रदेश में ये बढ़ोतरी हो रही है। हम इन मुद्दों के साथ जनता के बीच में जाएंगे।
पिछली बार जनजातीय जितने इलाके थे वहां पर कांग्रेस पार्टी ने जबरदस्त झटका दिया था बीजेपी को। आपको लगता है उनका गुस्सा अभी भी कायम है, क्योंकि मुख्यमंत्री इस बात को लेके आश्वस्त हैं कि वो सबको अब संतुष्ट कर चुके हैं?
आ, श्वेता जी, मुझे बताया गया कि बहुत कम समय आपने मुझे दिया है, तो मैं बता देता हूं जनजाति के विषय में। सीधी में क्या हुआ, अनुसूचित जनजाति के बालक के साथ अमानवीय घटना हुई। नीमच में क्या हुआ, सागर में क्या हुआ, ये सारी मन को परेशान करने वाली घटनाएं हुई हैं। दलितों को जो निर्वस्त्र करके घुमाया गया, मैं एक नहीं दस घटनाओं का उल्लेख कर सकता हूं, वो सब दहलाने वाली बातें हुई हैं। तो आपने जो कहा कि अनुसूचित जनजाति की सीटें 2018 में बढ़ी थी, तो निश्चित रूप से अब उससे और ज्यादा होंगी।
पर ऐसे में सनातन का विवाद क्या आपको मुश्किल में डाल रहा है यहाँ पर? क्योंकि इंडिया नाम का गठबंधन तैयार हो चुका है, पहली रैली सुन रहे हैं कि भोपाल में होगी यहाँ पर, और उसमें एक ऐसा मुद्दा जो शायद आप लोगों को बैकफुट पर डाल सके, जब निजी कारण से ही सही लेकिन सुंदरकांड का पाठ किया जा रहा है।
बहुत अच्छी बात आपने कही। मैं सनातन धर्म का होने के नाते अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं, करता हूं। मेरे सामने भाजपा के भी लोग हैं जो सुबह पूजन पाठ करके टीका लगा के आते हैं। मैं टीका और वो भी टीका दिखाने के लिए नहीं आते हैं। अगर मैं जनेऊ धारण करता हूं तो मैं बाहर निकाल के बताता नहीं, हमारी आस्था है। सनातन धर्म पर का होने के नाते हमें गर्व है और मुझे विशेष रूप से इसलिए गर्व है श्वेता जी कि मैं ब्रह्मलीन द्विपीठाधीश्वर परम पूज्य शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद जी सरस्वती का दीक्षित शिष्य हूँ और मेरा जो जनेऊ संस्कार हुआ वो भी वहीं हुआ। तो सनातन धर्म के मामले में मैं ये कह सकता हूँ कि सनातन धर्म पर हमें पहले भी गर्व था और सनातन धर्मी होने पर हमें आज भी गर्व है और सनातन धर्म हमें अपनी भारतीय संस्कृति की ओर प्रेरित करता है।
किसी को ऐसा बयान देने का अधिकार है जैसा उदयनिधि, किसी को ऐसा बयान देने का अधिकार होना चाहिए जैसा उदयनिधि स्टालिन ने दिया?
सनातन धर्म के, के विपरीत बयान देने से कांग्रेस पार्टी जो है, अगर विपरीत कोई बयान देता है तो उससे कांग्रेस पार्टी कभी सहमत ना हुई है और ना होगी।
हम्म।
हमने ऑफिशियली इस बात का उल्लेख किया।
सुरेश जी, ये जन आक्रोश यात्रा का क्या हुआ? मतलब बहुत बार इसकी, इसका जिक्र हुआ, कई जगहों पर मैंने रिपोर्ट देखा, पता नहीं सही है कि नहीं, कि पंद्रह तारीख को शुरू होना था लेकिन उसकी शायद रूट पर सहमति नहीं बन पा रही है। ये क्या अटकलें हैं केवल?
नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है श्वेता जी।
हमारी आज आपके यहाँ से जाने के बाद ही उस विषय में मीटिंग है। रूट हमने फाइनल कर लिया है, किस रूट में कौन-कौन लोग रहेंगे ये हमने फाइनल कर लिया है। और तिथि मैं इसलिए घोषित यहाँ करने के लिए अधिकृत नहीं हूँ, संभवतः 20 तारीख से वो जन आक्रोश यात्रा हमारी मध्य प्रदेश के विभिन्न अंचलों में प्रारंभ होगी।
बीजेपी को विश्वास है कि जो लाडली बहना योजना जो जिसकी शुरुआत कर दी गई, एक पहला छोटा ट्रांसफर भी हो गया सभी महिलाओं के अकाउंट्स में, वो गेम चेंजर हो जाएगा और बाजी पलट जाएगी। वो तो आश्वस्त है कि बाजी पलट चुकी है।
मुझे आप इजाजत दें तो मैं विनम्रता पूर्वक कहूं कि 18 साल से भाजपा को, शिवराज सिंह जी को किसने रोका था कि लाडली बहना आ, में वो पैसा ना भेजें। आज, आज चुनाव के मौके पर ये लोक लुभावन बातें क्यों की जा रही हैं? आज चुनाव के मौके पर भी जो 1000 पार गैस सिलेंडर मिलता था वो कम क्यों किया जा रहा है, लेकिन मिल कितनों को रहा है? 1 सितंबर से देने की घोषणा हुई, आज कौन सी तारीख है, कितनों को मिला? ये लोगों को लग रहा है कि चुनाव के मद्देनजर, क्योंकि जनता के पास जाकर कहने को, बताने को इनकी कोई सकारात्मक पहल नहीं हुई, तो मन भटकाने के लिए क्या कहा जाए, कैसा करा जाए। तो ये मैं ये तो नहीं कहता हूं कि नाटक है, नौटंकी है, मैं इस प्रकार के शब्द इस्तेमाल नहीं करता हूं, लेकिन लोग समझते हैं कि चुनाव के समय क्यों, पहले किसने रोका था? और कांग्रेस ने जब घोषणा की नारी सम्मान योजना की कि हम 1500 देंगे, जब कांग्रेस ने कहा कि हम 500 रुपए में गैस सिलेंडर देंगे, और कर्नाटका में हमने देना शुरू कर दिया, हिमाचल में हमने देना शुरू कर दिया, राजस्थान में हमने देना शुरू कर दिया, तो इन्होंने हमारी घोषणा की नकल करके यहाँ घोषणा कर दी।
अच्छा, बीजेपी कह रही है आप लोगों ने नकल किया है।
कौन सी नकल?
वो वो बोल रहे हैं कि मैंने,
पहले तो हमने, श्वेता जी आप बहुत तथ्यपरक बातें करती हैं, मैं दिल्ली से, मैं क्षमा करिए, मैं, मैं दिल्ली से आपको बातें बहुत संजीदगी से सुनता हूं।
मैं तो पूछ रही हूं कि वो अभी प्रहलाद सिंह पटेल यहां पर थे और जी।
आप डाटा इवेंट्स बहुत संजीदता से देखती हैं, तो आप देखिए पहले घोषणा किसने की, तारीख देख लीजिए, मैं सोचता हूं वो जवाब आपको आ जाएगा। इन्होंने जो जो घोषणाएं की, कांग्रेस का जो हमारा वचन पत्र है उसको देखा, उसकी नकल कर दी, खेल खत्म।
नहीं, खेल किसका खत्म हुआ?
बीजेपी का।
नहीं, पर जनता इन चीजों को तारीखों, देखिए एक
देखिए मैं बहुत स्पष्ट बात, बात करूं, जनता ये चाहती है कि हम ये हर एक को अपना धर्म मानने का अधिकार है, लेकिन इससे हटके जो राजनीतिक पार्टी चुनाव के मैदान में है वो बताए कि रोजगार के क्षेत्र में क्या करेगी, वो बताए कि किसानों की बेहतरी के लिए क्या करेगी, वो बताए कि महिलाओं को सुरक्षित रहने के लिए क्या करेगी। तो जनता ये देखना और सुनना चाहती है, जिसमें वो कांग्रेस से भी उम्मीद करती है। कांग्रेस ने पंद्रह महीने के कार्यकाल में करके दिखाया है, जो कहा उस पर अमल किया है। भारतीय जनता पार्टी के बारे में ये है कि अगस्त से शुरुआत हुई है घोषणाओं की ज्यादा। आप रोज देखिए, रोज घोषणाएं हो रही हैं। इन घोषणाओं का मैं दो बार केंद्र सरकार में मंत्री रहा हूं। आप कोई भी अगर डिक्लेरेशन करते हैं तो उसके इम्प्लीमेंटेशन में एक प्रोसेस से गुजरना होता है। वो प्रोसेस कब समय पूरी होगी? जब कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, जब चुनाव हो जाएगा। चुनाव हो जाएगा तो लोगों के सामने दो चेहरे हैं, एक हमारे आदरणीय शिवराज सिंह जी का चेहरा है, दूसरा आदरणीय कमलनाथ जी का चेहरा है। कमलनाथ जी के बारे में ये है, वो जो कहते हैं वो पूरा करते हैं। शिवराज सिंह जी के बारे में क्या है, मैं कांग्रेस का हूं इसलिए नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन उन्हीं की पार्टी के लोग कहते हैं कि घोषणा भी है।
हालांकि आपकी दोस्ती तो बीजेपी वालों से भी रहती है, अच्छी बातें करते हैं सब आपके बारे में।
अब देखिए, मैं ये मान के चलता हूं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में हम हमारी प्रतिद्वंदिता होना चाहिए, शत्रुता नहीं होना चाहिए।
हाँ,
सो हम सब हम सब भारतीय हैं, हम मध्य प्रदेश के वासी हैं, तो निश्चित रूप से हम सबके सुख दुख में शामिल होते हैं।
हाँ,
आपका इशारा शायद प्रहलाद जी की तरफ होगा, तो अभी जाते समय हमारी नमस्कार हुई, हम उनके घर में जब गमी हुई गमी हुई हम बैठने गए, और खुशी का अवसर अगर वाजपेयी जी के यहाँ आएगा तो हम उस समय भी बैठने जाएंगे, उसमें क्या।
हाँ, हाँ। मेरा इशारा तो ज्योतिरादित्य जी की तरफ था। पहला चुनाव होगा जब कांग्रेस विधानसभा के यहाँ पर लड़ेगी, वो नहीं यहाँ रहेंगे कांग्रेस की तरफ से, पर उनके साथ जो लोग गए थे उसमें से 40 आ गए, पता चला।
देखिए
क्या कहा उन लोगों ने आने के बाद?
देखिए सिंधिया परिवार से मेरे बहुत आत्मीय रिश्ते रहे, मैं सार्वजनिक रूप से स्वीकार करता हूं, डरता नहीं हूं। स्वर्गीय माधवराव सिंधिया जी से मेरे संबंध हैं, रहे हैं, और उसको कहने में कोई ऐतराज नहीं है। जब मैं पहली बार 84 में मेंबर पार्लियामेंट बन के गया था, तो अगर संसद भवन में गए थे तो हम दोनों ही साथ गए थे, तो उसमें क्या है। जब मैं Minister of state defence production बना तो पहली कैबिनेट मीटिंग जब हुई, हम दोनों गाड़ी से कैबिनेट मीटिंग में साथ गए। अब रिश्ते तो हैं, रहे हैं, उसमें क्या बात, लेकिन सैद्धांतिक तौर पर चुनाव के अवसर पर आपको आज की परिस्थितियों में हम अलग-अलग खड़े दिखेंगे।
पर जो लौट कर आए हैं उनके आने का कारण क्या है? क्या टिकट नहीं मिल पा रहा था बीजेपी में? क्या
देखिए, ये कारण क्या है ये तो वो बता पाएंगे और श्वेता जी प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ जी बता पाएंगे। मैं उन चीजों को नहीं बताना चाहता हूं, लेकिन निश्चित रूप से कुछ तो हुआ होगा कि वो वापस आए हैं, और कुछ और होगा जो महत्वपूर्ण लोग गए थे, आप समझ रही हैं, वो भी वापस आएंगे।
कोई बात नहीं की?
<laughs> उम्मीद है, उम्मीद है।
आपको उम्मीद है ऐसी? टिकट बताया गया कि एक बीच में बड़ा वायरल हो गया कि ये फर्स्ट लिस्ट है कांग्रेस की, फिर पता चला कांग्रेस ने खंडन किया कि ये बस ऐसे ही अफवाह है, कोई फर्स्ट लिस्ट नहीं है एमपी की हमारी।
नहीं, ऑफिशियल लिस्ट तो हुई नहीं।
पर क्या हाँ,
मैं, मैं आप बहुत खोद खोद के पूछ रही हैं मेरे से। हमारी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई, उसमें वो नाम जिन पर सहमति बन गई वो ऑलमोस्ट फाइनलाइज हो गए, लेकिन ऑफिशियली डिक्लेयर तो पार्टी करेगी श्वेता जी, तो कोई विवाद नहीं है।
सहमति है नामों में, हाँ,
आप आपस में काफी नामों पे सहमति बन गई है। डिक्लेरेशन, अ, कब करेंगे ये पार्टी डिसीजन करेगी।
मतलब जो आप लोग आरोप लगाते हैं बीजेपी की कि वहां पर कई धड़े यहाँ काम कर रहे हैं, कल अलग अलग गुट काम कर रहे हैं बीजेपी में, और वो पलट कर कहते हैं कि कांग्रेस के अंदर कौन सा सब कुछ ठीक ठाक है, वहां भी गुट हैं, ऐसा है क्या?
मैं कह सकता हूं कि जो राजनीतिक महत्वपूर्ण बड़ी पार्टी हैं उनमें अलग-अलग नेताओं से जुड़े हुए लोग रहते हैं। मैं घटिया शब्द इस्तेमाल नहीं करता हूं कि एक भाजपा महाराज की है तो एक शिवराज की है, एक नाराज भाजपा है। मैं ऐसी बातें नहीं बोलता हूं। हमारे यहाँ भी अलग-अलग नेताओं से जुड़े हुए लोग हैं, लेकिन पार्टी जो फैसला कर देती है हम उ-, उस फैसले को स्वीकार करते हैं। भाजपा में भी जो पार्टी फैसला कर देती है हम उम्मीद करते हैं कि वो स्वीकार करें। आज ही मैं यहाँ आने से पहले पेपर पढ़ रहा था कि ग्वालियर में एक मीटिंग हुई, हितानंद जी और भूपेंद्र यादव जी उस मीटिंग में थे और उस मीटिंग में कई बातें उठी, कई बातें उठी और उसमें नाराजगी व्यक्त कर दी गई, लेकिन मैं इस पर कोई बयान थोड़ी दूँगा कि ये, ये है, ये क्या भाजपा में फूटी, ये तो आज का पेपर है, लेकिन मैं बयान ऐसे नहीं देता हूं।
अच्छा, पेपर कटिंग आपने रख लिया। हाँ। हम्म।
देखिए, हर, हर पार्टी में मत एक के हर मुद्दों पे नहीं होता है, मत विभिन्नता रहती है, वहां भी रहती है कुछ मुद्दों पे, यहाँ भी रहती है, लेकिन अंत में सब अपनी पार्टी के आदेश और निर्देश को शिरोधा-, शिरोधार्य करते हैं।
हम्म। पर सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा? आप लोग भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाते हैं और प्रधानमंत्री जब यहाँ आते हैं रैली, जो घोषणाएं करने, तो वो उसमें कह देते हैं कि भ्रष्टाचार तो बिल्कुल टॉलरेट नहीं होगा, और वो इशारा कांग्रेस पार्टी पर कर रहे होते हैं।
हाँ। कहाँ से शुरू करें? गौतम अदानी से शुरू करें, व्यापम घोटाले से शुरू करें, नर्सिंग घोटाले से हम शुरू करें, हैं, और शिक्षा घोटाले पे शुरू करें जहां हाईकोर्ट ने टिप्पणी की है। नर्सिंग घोटाले के मामले में एक भाजपा विधायक की जो इंस्टीट्यूट है उसमें 10 में से 8 लोगों की जो, अ, चयन हुआ, हाईकोर्ट ने और खुद मुख्यमंत्री ने बाद में उस पर रोक दिया। व्यापम के मामले में, अ, कोर्ट ने क्या टिप्पणी की, कितने लोगों ने मौतें ले ली, कर ली। गौतम अदानी के मामले में जेपीसी क्यों नहीं बन रही है, जबकि ह-, हमारे कार्यकाल में केतन पारिख के समय हम जेपीसी, अ, बनाने के लिए तैयार हो गए थे। तो ये जो राहुल गांधी जी ने मुद्दे संसद में उठाए थे उस पर, अ, भाजपा, अ, की सरकार क्यों चुप रही? प्रधानमंत्री तो चुप रहते ही हैं उस मुद्दे पे, लेकिन सरकार ही कुछ बोल देती।
इस बार आपके अनुसार सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? मध्य प्रदेश की जनता किस बात पे, जैसे पिछली बार बड़ा इमोशनल था वो रिजर्वेशन वाला मुद्दा, और उसमें, अ, शिवराज जी की दिक्कत ये थी कि अपर कास्ट भी नाराज हो गया उनके एक बयान से, और कोर्ट के फैसले से, अ, जो बाकी समुदाय हमारे हैं सब नाराज हो गए थे उनसे। इस बार कोई इमोशनल मुद्दा आपको लगता है?
इमोशनल नहीं कह सकते, जो असली मुद्दा मैं शब्द बोलूंगा, असली मुद्दे क्या है? मध्य प्रदेश में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, बेरोजगारी मध्य प्रदेश में बढ़ रही है, खासतौर से अनुचित, अनुसूचित जाति जनजाति पर अत्याचारों में लगातार बढ़ोतरी हुई है, सरकारी आंकड़े हैं, और जो वादा किया जाए उस वादे को पूरा किया जाए। रघुपति रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। हम जो वचन देंगे हम उसका पालन करेंगे। हमने अपने, अ, जो वादे कर रहे हैं उसका नाम घोषणा पत्र नहीं लि-, दिया है, उसका नाम हमने वचन पत्र दिया है। जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, हम निभाएंगे।
सर्वे आप लोगों ने काफी सारे करा लिए हैं पिछले एक साल में, कितने सर्वे हुए हैं सर?
फिर आप दूसरा राज खुलवा रही हैं।
एआईसीसी ने दो सर्वे किए हैं, मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने चार सर्वे किए हैं। वो है स्थिति।
नतीजा क्या निकला ये तो बता दीजिए।
क्यों बताएँ? लेकिन आप क्या मुझसे ये उम्मीद करती हैं कि मैं राज खोलूँगा किस सीट पे क्या हालत है? मैं उपसंहार बता देता हूँ, बॉटम लाइन, मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है।
पर पचौरी जी, पिछले बार का जो नतीजा रहा चुनाव का, उसमें वोट बीजेपी को ज्यादा पड़े थे, संख्या अगर हम बात करें जी, पर आ, सीटें आप लोगों ने निकाली थी।
परसेंटेज।
इस बार भी जब चुनावी गहमा गहमी शुरू हुई तो सबसे पहले ये कहा गया, जो ग्राउंड पे हमारे सब रिपोर्टर्स ने भी कहा कि बहुत कड़ा मुकाबला है, तो सरकार तो आपकी तभी बनेगी ना जब आप बहुत विस्तार से बहुमत लेंगे।
देखिए श्वेता जी, राजनीति में ओवर कॉन्फिडेंट कभी नहीं रहना चाहिए। ये मान के चलना चाहिए हर पल कि ये चुनाव हमारे लिए महत्वपूर्ण तो है, कॉम्पिटिटिव भी है, और मैं बिल्कुल ये मान के चलता हूं कि हमें बहुत सजगता के साथ, गंभीरता के साथ हम इस चुनाव में जाएंगे और अंततः हमें विजयश्री मिलेगी।
जी। देखिए, आपने इतनी बार समय की बात की कि हमारा जो समय की टिकटिकी थी जो बताती कि अच्छा देखिए इस तरफ वाली चालू है। <laughs> जिस तरीके से ये मुकाबला चला है, जिस तरीके से मैंने आपसे ये भी कहा कि मुद्दे इतने सारे आपके हैं लेकिन घूम फिरकर वहीं पर क्यों मुद्दा पहुंचता है, और उसका कारण ये भी होता है कि कुछ लोग जो चेहरे होते हैं, जैसे कमलनाथ जी को साफ तौर पर उन पर यह आरोप लगता है कि छिंदवाड़ा में ही सही, लेकिन उन्होंने बागेश्वर बाबा को बुलाया, वहां पर बड़ा लंबा चौड़ा आयोजन वहां पर हुआ। वो बार बार हनुमान जी की मूर्ति की बात करते हैं, जो मुझे याद है 2014 में उन्होंने सबसे पहले मुझे दिखाई थी जब मैं उनका इंटरव्यू करने पहुंची थी। और अब वो हिंदू राष्ट्र तक से उनको आपत्ति नहीं है, वो कहते हैं कि जब देश की आबादी में बहुसंख्यक हिंदू हैं तो हिंदू राष्ट्र और क्या होता है। तो ये कमलनाथ जी के निजी विचार हैं या कांग्रेस का निजी विचार?
देखिए, बात यह है, आपने परम पूज्य बागेश्वर धाम महाराज की बात कही, आपने परम पूज्य प्रदीप मिश्रा जी की बात कही। मैं उन सौभाग्यशाली लोगों में से हूं कि नरसिंह राव जी के समय चारों शंकराचार्य का जब चतुष्पीठ सम्मेलन हुआ था तो मेरी उसमें एक अहम भूमिका रही है। मैं उन सौभाग्यशाली लोगों में से हूं कि जब अयोध्या में जो शिलान्यास हुआ था और राजीव गांधी जी प्रधानमंत्री थे और एन डी तिवारी साहब मुख्यमंत्री थे, गृह मंत्री बूटा सिंह जी थे, तो मैं प्रत्यक्ष उस सब बातों का साक्षी रहा हूं कि कैसे अयोध्या में ये सब बात हुई थी। तो बात इन दोनों परम पूज्य महाराज की है। बागेश्वर धाम महाराज मेरे भी यहाँ निवास पर कृपापूर्वक आए हैं, आशीर्वाद दिया है। तो हम तो सौभाग्यशाली मानते हैं अपने आप को कि हमारे सनातन धर्म में जो भी सम्मानित और आदरणीय संत हैं, उन, उनका आशीर्वाद हमें मिलता है, उसमें क्या बात है सोचने की।
मतलब ये कोई पोस्चरिंग नहीं है जो सॉफ्ट हिंदुत्व की।
नो नो पोस्चरिंग। अगर हमारे, हम चरण छूते हैं किसी भी हमारे संत के, तो वो उसके पीछे हमारी राजनीतिक आकांक्षा नहीं होती है, हमारी श्रद्धा रहती है। उनका आशीर्वाद लेने में एक अच्छी बात है, उसमें क्या है।
और आपकी ही पार्टी के कुरैशी साहब ने कहा जब सुंदरकांड का पाठ हुआ कि ये नेहरू जी वाली पार्टी नहीं है, हम लोग हर
देखिए, उस विषय पे बाद में उन्होंने क्या कहा, मैं उसमें समय आपका नहीं लेना चाहता हूं। मैं समय लेना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश में क्या हालत हो गई है, आर्थिक स्थिति क्या है, सामाजिक स्थिति क्या है, क्यों नफरत फैलाई जा रही है, और राजनीतिक स्थिति क्या है, क्योंकि मुद्दा आज वो है। उस विषय में आप जब मुझे अलग से समय देंगी, मैं आंकड़े और बयानों के साथ उनके भी आपको बता दूंगा कि बाद में उन्होंने इस विषय में क्या सुधार किया।
एक तो विधानसभा चुनाव और उसके ठीक पीछे पीछे आ जाते हैं लोकसभा चुनाव।
बिल्कुल,
पिछली बार यहाँ का जो भी नतीजा रहा हो, लेकिन लोकसभा चुनाव में केवल एक सीट कांग्रेस को मिली थी। आप लोग इन दोनों चुनावों को देख रहे हैं या केवल विधानसभा को अभी अप्रोच कर रहे हैं?
अभी तो हमारा ध्यान विधानसभा पर है, ठीक है, और 2023 के चुनाव परिणाम से एक संकेत मिल जाएंगे कि 2024 में क्या होने वाला है। मैं अगर कहूंगा तो वह अतिशयोक्ति होगी, होता है ये। देखिए, मैं भी जब 2003 में ये चुनाव के बाद चुनाव हुआ था तो एक तरफ प्रमोद महाजन जी, जी उधर से स्ट्रेटजी इंचार्ज थे और मैं कांग्रेस की तरफ से था। मेरे बंगले में ही ऑफिस बना हुआ था। यद्यपि हम दोनों बात करते थे, लोगों ने सोचा भी नहीं था कि अटल जी जैसा जो मूर्धन्य नेतृत्व है, उससे उसके नेतृत्व रहते हुए भारतीय जनता पार्टी हार जाएगी। हार गई, क्योंकि लोगों ने एक विकल्प के रूप में अवसर दिया कांग्रेस को। कांग्रेस को एक बार नहीं, दो बार दिया। केंद्र में सरकार उसके बाद बनी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री बने। देश में दो बार अवसर नरेंद्र मोदी जी को भी मिल गया है। दो बार के बाद तीसरा बार नहीं मिलने वाला है।
इस बार चूंकि अब समय समाप्त हो रहा है, क्या आपका टारगेट है कांग्रेस का आ, सीटों के लिहाज से और आपका आकलन, क्योंकि आप बहुत वरिष्ठ राजनेता हैं, आप संगठन के भी व्यक्ति रह चुके हैं, सरकार में भी, मतलब संगठन के व्यक्ति हैं, सरकार में रह चुके हैं, आपका आकलन इस समय कितनी सीटें आपको दे रहा है?
मध्य प्रदेश में स्पष्ट बहुमत कांग्रेस पार्टी को मिलेगा और मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी। दूसरे लोग आके कहते हैं, दूसरे लोग आके कहते हैं कि मैं ज्योतिषी नहीं हूं, संख्या नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं ज्योतिषी भी हूं श्वेता जी।
अच्छा,
जो, जो ग्रह नक्षत्र हैं, भारतीय जनता पार्टी की जो जन्म कुंडली है और खास तौर से शिवराज जी की जो जन्म कुंडली है वो अनुकूल नहीं है।
उनकी कुंडली भी आपने पढ़ ली है?
सब मैं पढ़ता हूं,
ओहो,
मैं बता दूंगा कि किस में किस कौन कौन सी दशा चल रही है जो विपरीत है। यद्यपि अनुष्ठान वो करा रहे हैं लेकिन कामयाब नहीं होना है।
राहुल गांधी की भी पढ़ ली आपने कुंडली में? टाइम अप हो गया है, लेकिन मैं जल्दी से पूछ लेना चाहती हूँ।
हाँ, मैंने वो भी पढ़ ली है।
जी।
राहुल गांधी जी ने जो भारत जोड़ो यात्रा से देश में जो एक भाईचारे का वातावरण बना दिया है वो अविस्मरणीय है और मैं सोचता हूं कि उससे भारतीय राजनीति में एक नया अध्याय जुड़ गया है।
हाँ, अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे मंच पे आने के लिए, बहुत धन्यवाद सर।
बहुत धन्यवाद।